दोस्तों, आंवला डायबिटीज़ के लिए बड़ा अच्छा होता है। आप ये समझिए कि आंवला एक तरह से आपकी डायबिटीज़ को रिवर्स करता है और डायबिटीज़ की वजह से आपके शरीर को जो नुकसान पहुंचता है उसे कम करता है। सबसे पहला काम आंवला क्या करता है कि आपके खून में जो ग्लूकोज मिलती है उसे कम करता है। यानी आप जब भोजन खाते हैं तो भोजन ग्लूकोज के रूप में बदल जाता है और ये ग्लूकोज आपके खून में मिल जाती है। तो आंवला क्या करता है कि इस ग्लूकोज को जो खून में मिलती है इसे खून में मिलने से स्लो करता है, यानी खाना खाने के बाद ग्लूकोज धीरे-धीरे खून में मिलती है। इससे क्या होता है कि खाना खाने के बाद जो शुगर एकदम से बढ़ जाती है वह नहीं बढ़ती, क्योंकि ग्लूकोज एकदम से खून में पहुंचने की बजाय धीरे-धीरे खून में पहुंचती है। तो खाना खाने के बाद जो शुगर स्पाइक्स होते हैं वह नहीं होते। तो ये आंवला खाने का पहला फायदा है। दूसरा काम आंवला क्या करता है कि आपके शरीर में जो पैंक्रियाज है, जहां से इंसुलिन पैदा होती है, आंवला पैंक्रियाज के बीटा सेल्स को एक्टिवेट करता है और इंसुलिन को ज्यादा मात्रा में बनाता है। यानी आंवला खाने से आपके शरीर में इंसुलिन ज्यादा बनती है। तो अब इंसुलिन तो ज्यादा बन गई, लेकिन अगर आपका शरीर इस इंसुलिन को इस्तेमाल ना कर पाए तो इसका कोई फायदा नहीं होगा। तो तीसरा काम आंवला क्या करता है कि जो इंसुलिन है उसे एब्जॉर्ब करने में मदद करता है, यानी आपका शरीर आंवला की वजह से इस इंसुलिन को इस्तेमाल कर पाता है। तो अगर इंसुलिन भी अच्छी मात्रा में बनेगी और उसका इस्तेमाल भी होगा तो शुगर लेवल कम होगा। आंवला की वजह से आपका शरीर इंसुलिन के प्रति बहुत ही अच्छे तरीके से रिस्पॉन्ड करता है, तो यानी इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ाता है। तो इससे क्या होता है, आपका शुगर लेवल कम होता है। तो आंवला दोनों तरह के डायबिटीज वाले पेशेंट्स को फायदा करता है, टाइप वन डायबिटीज वालों को भी और टाइप टू डायबिटीज वालों को भी, क्योंकि जो टाइप वन डायबिटीज वाले लोग होते हैं उनके शरीर में इंसुलिन कम बनता है, तो आंवला पैंक्रियास को स्टिमुलेट करके इंसुलिन को ज्यादा मात्रा में बनाता है, तो टाइप वन डायबिटीज वाले लोगों को फायदा होता है। टाइप टू डायबिटीज वाले लोगों में क्या होता है कि इंसुलिन तो बनती है लेकिन शरीर इस इंसुलिन को इस्तेमाल नहीं कर पाता, तो आंवला की वजह से शरीर इस इंसुलिन को अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर पाता है, जिससे शुगर लेवल कम होता है। तो चाहे आप टाइप वन डायबिटिक हैं चाहे टाइप टू डायबिटिक हैं, आंवला आपकी रोजमर्रा की डाइट का हिस्सा होना चाहिए। जैसे आप भोजन खाते हैं वैसे ही आपको रोजाना आंवला खाना है। इससे आप देखेंगे कि आपकी बीमारी में बहुत आपको सुधार नजर आएगा। तो पांचवा काम आंवला क्या करता है कि डायबिटीज से आपको जो कॉम्प्लिकेशंस होती हैं उन कॉम्प्लिकेशंस को कम करता है। सबको पता है कि अगर शुगर लेवल ज्यादा रहेगा तो आपके शरीर के जो अंदरूनी अंग होते हैं वह धीरे-धीरे खराब होने चालू हो जाते हैं। तो आंवला इस साइड इफेक्ट को कम करता है।
डायबिटीज़ वालों को चार तरह की कॉम्प्लिकेशंस आमतौर पर होती हैं। नंबर एक, डायबिटीज़ वाले व्यक्ति को हार्ट की बीमारी बहुत होती है, हार्ट अटैक होता है या ब्लॉकेजेस होती हैं, तो आंवला इसे कम करता है। दूसरा, न्यूरोपैथी होती है, नसों को नुकसान पहुंचता है, तो आंवला न्यूरोपैथी में भी फायदा करता है, न्यूरोपैथी को कम करता है। तीसरा, किडनी को डैमेज होता है, तो आंवला खाने से आपकी किडनी सुरक्षित रहती है। चौथा, आपकी आंखों को नुकसान पहुंचता है, आंखों की रोशनी कम होती है, तो आंवला आंखों के लिए भी अच्छा होता है। तो आंवला खाने से क्या हुआ? नंबर एक, आपकी बीमारी में सुधार हुआ, इंसुलिन अच्छी मात्रा में बनी, इंसुलिन को आपके शरीर ने अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया और डायबिटीज की वजह से आपको जो कॉम्प्लिकेशंस होने का खतरा है उन खतरों को भी आंवला ने कम किया। तो आंवला कैसे खाना है? आंवला को आप किसी भी रूप में खा सकते हैं। आप इसे फ्रेश फ्रूट के तौर पर खा सकते हैं, या फिर आप आंवला का जूस पी सकते हैं, या फिर आंवला को आप पाउडर के रूप में यानी आंवला चूर्ण खा सकते हैं। अगर आप फ्रेश फ्रूट खाना चाहते हैं तो जो बड़े लोग हैं वह एक दिन में एक से दो आंवला खा सकते हैं और जो बच्चे हैं वह एक दिन में आधा आंवला खा सकते हैं। आंवला के फ्रूट को आप दिन में किसी भी समय खा सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे भोजन के बाद खाएंगे तो ये सबसे अच्छा होता है। आप अगर आंवला का जूस पीना चाहते हैं तो जो बड़े लोग हैं वह एक दिन में 20 एम एल आंवला का जूस पी सकते हैं, चाहे एक बार में पी लें या 10-10 एम एल करके दो बार में पी लें। जो बच्चे हैं वह एक दिन में 5 एम एल आंवला का जूस पी सकते हैं। आंवला का जूस अगर आप सुबह खाली पेट पिएंगे तो सबसे अच्छा होता है। अगर खाली पेट नहीं पी सकते तो फिर आप इसे दिन में किसी भी समय पी सकते हैं। एक गिलास पानी में आंवला का जूस मिक्स करके आप इसे पी सकते हैं। कुछ लोगों को सुबह खाली पेट आंवला का जूस पीने से कुछ साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट होता है, यानी पेट में कुछ असहज सा महसूस होता है। जो ऐसे लोग हैं वह सुबह खाली पेट आंवला का जूस ना पिएं, बल्कि वह खाना खाने के बाद आंवला का जूस पिएं। तो ऐसा करने से पेट में जो डिस्कम्फर्ट होता है वह नहीं होगा। अगर आप आंवला का चूर्ण खाना चाहते हैं, यानी पाउडर के रूप में इसे खाना चाहते हैं, तो बच्चों को चूर्ण नहीं दिया जाता, सिर्फ बड़े लोग ही आंवला चूर्ण खा सकते हैं। बड़े लोग तीन से छह ग्राम आंवला चूर्ण दिन में दो बार खा सकते हैं। आंवला चूर्ण खाने का सबसे अच्छा समय है या तो भोजन के तुरंत बाद, या फिर जब आपने आधा भोजन कर लिया है तो थोड़े से पानी के साथ आंवला चूर्ण खा लें और फिर बाकी का भोजन कर लें। आंवला के अगर साइड इफेक्ट की बात करें तो आंवला के पाउडर का और आंवला के फ्रूट का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है, लेकिन आंवला के जूस के कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। जैसे मैंने पहले भी बताया कि कुछ लोगों को एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट हो सकता है या फिर सोर थ्रोट हो सकता है, यानी गला खराब हो सकता है। लेकिन ये गले खराब वाला साइड इफेक्ट तभी होता है अगर आपका आंवला जूस खराब हो चुका है, या फिर कुछ लोगों को जूस पीने से हाइपर एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन यह प्रॉब्लम सिर्फ जूस पीने से होती है। अब कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्हें आंवला का सेवन नहीं करना चाहिए। वह कौन-कौन से लोग हैं? आंवला की जो तासीर होती है वह ठंडी होती है। यह शरीर में जाने के बाद कूलिंग इफेक्ट पैदा करता है। तो अगर किसी को खांसी है, जुकाम है, तो उसे आंवला का सेवन नहीं करना चाहिए, या अगर किसी को स्किन ड्राइनेस की प्रॉब्लम है तो उसे भी आंवला का सेवन नहीं करना चाहिए, या फिर अगर किसी को जॉइंट पेन होती है जो ठंड के मौसम में बढ़ जाती है और ठंडी चीजें खाने के बाद बढ़ जाती है, तो ऐसे लोगों को भी आंवला का सेवन नहीं करना चाहिए।
इन छोटे मोटे साइड इफ़ेक्ट के अलावा आंवला का कोई भी बड़ा साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो आज से ही आंवला को अपनी डाइट का हिस्सा बनाएँ और अपनी डायबिटीज़ को कम करें और डायबिटीज़ से होने वाले नुकसानों को भी कम करें।